Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, हमारा टॉपिक है बाल्यावस्था यानी कि CHILDHOOD. ये जो सब्जेक्ट है आपका शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, ठीक है, B.Ed फर्स्ट सेमेस्टर या B.Ed फर्स्ट ईयर कह सकते हैं। इसमें ये आप सभी यूनिवर्सिटीज़ का कॉमन सब्जेक्ट है और ये इसके अंतर्गत आने वाले शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, ये सभी कॉमन टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी से देख रहे हो, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था, ये सभी साइकोलॉजी जो सब्जेक्ट है ये सभी यूनिवर्सिटीज़ का कॉमन सब्जेक्ट है। ओके, तो आज कल हम लोगों ने समझा था शैशवावस्था क्या होता है, शैशवावस्था में शारीरिक विकास किस तरीके से होता है, मानसिक विकास किस तरीके से होता है, उसकी विशेषताएं क्या होती हैं, पूरी तरीके से समझ लिया था। आज हम बात करेंगे बाल्यावस्था की। देखिएगा, उससे पहले कहना चाहेंगे यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। CHILDHOOD क्या होता है? देखिए, मानव विकास की दूसरी अवस्था बाल्यावस्था है। जब दूसरी बाल्यावस्था है तो पहली कौन सी है? शैशवावस्था पहली अवस्था है, बाल्यावस्था दूसरी है, किशोरावस्था तीसरी अवस्था है। ओके, इस अवस्था को जीवन का अनोखा काल भी कहा गया है। इन पॉइंट्स को बहुत ध्यान रखिएगा। ये जो टॉपिक्स हैं, जो साइकोलॉजी सब्जेक्ट है, ये आपके टेट, सीटेट, टीचिंग एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस अवस्था को जीवन का अनोखा काल भी कहा गया है क्योंकि यहाँ पे बालक के अंदर बहुत सारे बदलाव आते हैं, है ना। बालक एक नई स्टेज पे होता है। शैशवावस्था के बाद बालक बाल्यावस्था में प्रवेश करता है। पहले शैशवावस्था, फिर उसके बाद बाल्यावस्था में आता है। और शैशव काल में बालक अपने चारों ओर की परिस्थितियों से अपरिचित रहता है। शैशव काल में वह असहाय अवस्था में रहता है, दूसरे पर हर काम के लिए निर्भर रहता है, अपनी माँ पर निर्भर रहता है। लेकिन यहाँ पर बालक अब जो है परिस्थितियों से अपरिचित नहीं है, वो असहाय नहीं है, पर निर्भर नहीं है। ये सब चीज़ें अब यहाँ पे चेंजेस होने वाली हैं उसके अंदर। उसका शरीर और मत दोनों अविकसित दिशा में रहते हैं। जब वो छोटा रहता है शरीर भी अविकसित रहता है, चलना फिरना उसको आता नहीं है, है ना, उसका माइंड भी अविकसित होता है। लेकिन यहाँ पे वो चीज़ें नहीं रह जाती। यहाँ पे बच्चे का शरीर भी डेवलप हो चुका होता है, वो चल फिर दौड़ सकता है, है ना, अपना मत भी, अपना विचार भी प्रकट कर सकता है, छोटा बहुत जो भी कुछ है। बाल्यावस्था में प्रवेश करते करते उसका पर्याप्त विकास हो जाता है और वो अपने वातावरण से परिचित होने लगता है, अपने समाज के लोगों को जानने पहचानने लगता है, पड़ोस में खेलने चला जाता है।
ठीक है, इस अवस्था में वो जिस व्यक्ति और सामाजिक व्यवहार को तथा शिक्षा संबंधी बातों को सीखना आरंभ करता है वह उसके भावी जीवन की आधारशिला होती है। वह जिस प्रकार के व्यक्ति के संपर्क में आएगा वैसा बन जाएगा। जैसे उसके पड़ोसी होंगे, जैसा उसको सिखाएंगे, जैसा उन लोगों से वो सीखेगा वैसा बन जाएगा। ठीक है, तो सामाजिक व्यवहार को और शिक्षा संबंधी बातों को सीखना वो आरंभ कर देता है। अगर यहाँ पे वो चोरों के साथ रहना शुरू कर दे तो भैया उसके अंदर चोरी के गुण आने लग जाएंगे। यदि अच्छे बालकों की संगति में रहे, पढ़ने वाले बालकों की संगति में रहे, तो वो भी जो है पढ़ना, पढ़ने लग जाएगा, वो भी पढ़ाकू बन जाएगा। छः वर्ष से बारह वर्ष के बीच की आयु को बाल्यावस्था माना गया है। जीरो से पाँच वर्ष की आयु शैशवावस्था है, छः से बारह वर्ष तक की आयु आपकी बाल्यावस्था है, बारह वर्ष के बाद की आयु आपकी किशोरावस्था है। इस अवस्था में बालक के जीवन में स्थायित्व तो आने लगता है, चीज़ें स्टेबल होने लगती हैं और आगे आने वाले जीवन की वो तैयारी करता है। ठीक है, इस अवस्था में विभिन्न प्रकार के जैसे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, नैतिक, ये सभी परिवर्तन बालक में दिखाई देने लगते हैं। और इससे यहाँ पे इसके बारे में ब्लेयर ने कहा है कि बाल्यकाल वो समय है जब व्यक्ति के आधार <coughs> सॉरी आधारभूत दृष्टिकोणों, मूल्यों, आदर्शों का बहुत सीमा तक निर्माण हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे ये जो बाल्यावस्था, जो CHILDHOOD है, इसमें बालक की अभिवृद्धि और विकास यानी कि जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हरला के शब्दों में कहा गया है, क्या कहा गया है देखिए, उत्तर बाल्यावस्था छः वर्ष की आयु से लेकर के यौवना आरंभ होने तक ग्यारह और बारह वर्षों के बीच होती है, क्योंकि उसके बाद यौवनारंभ यानी कि किशोरावस्था शुरू हो जाती है। शिक्षा आरंभ करने के लिए यह आयु सबसे अधिक उपयुक्त होती है, क्योंकि यहाँ बच्चा पाँच साल क्रॉस कर गया है। किस स्टेज में आ गया है? छः साल। छः साल में बच्चा स्कूल जाने लगता है। तो ये एजुकेशन के मामले में बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज होती है ये, इसलिए इसे प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी कहा जाता है। हालांकि इस अब तो बालक को ढाई से तीन साल में भी विद्यालय में भेजना शुरू कर देते हैं, बाकी छः साल से बालक विद्यालय जाता है, वो प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी उसकी यही कहलाती, यही होती है। इस काल में सामाजिक संबंध स्थापित करने की भावना बालक बालिकाओं में प्रबल दिखाई देती है। वो समाज के लोगों के साथ संबंध बनाते हैं और तो मित्रता बनाने लग जाते हैं। वे अपना अलग-अलग समूह भी बना लेते हैं। कोई किसी से अगर लड़ाई हो गई तो पूरे ग्रुप के बच्चे फिर उसको अपने ग्रुप में नहीं लेंगे, उससे बात नहीं करेंगे, है ना। तो इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को समूह की आयु, गैंग एज भी कहा है, क्योंकि यहाँ बच्चा ग्रुप में रहना सीख जाता है, ग्रुप में रहना पसंद करता है। तो क्या कहलाई ये अवस्था? गैंग एज कहलाई। ध्यान दीजिए, नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है। आपके टीचिंग एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहे हैं।
कुछ लोगों ने इसे चुस्ती की आयु यानी स्मार्ट एज भी कहा है, क्योंकि इस समय बालक में स्फूर्ति अधिक दिखाई देती है। बालक के अंदर एक नई एनर्जी, नई, अ, उसके अंदर शक्ति, पावर होती है, ठीक है, और तो इसे वो स्फूर्ति की अवस्था भी कहते हैं, स्मार्ट एज भी, इसको चुस्ती की आयु भी कहा गया है। क्योंकि इस अवस्था में बालक खेलकूद एवं भाग दौड़ में लगे रहने के कारण गंदा भी होता है, लापरवाह भी होता है, जल्दी नहाता नहीं है, खाता नहीं है, है ना, बस दोस्तों के साथ रहने दे दो उसको, है ना, खेलने की वजह से वो गंदा भी दिखाई देता है। इसे गंदी आयु भी कहा गया है। कितने नाम इसको दिए गए हैं। समूह की आयु किसको? बाल्यावस्था। चुस्ती की आयु स्मार्ट एज बाल्यावस्था, स्फूर्त और, अ, गंदी आयु डर्टी एज किसको कहा गया? बाल्यावस्था को कहा गया। एक और नाम ऊपर था आपका, जैसे क्या कहते हैं उसको, ये नाम यहाँ पे था जीवन का अनोखा काल भी बाल्यावस्था को कहा गया है। तो ये सभी नाम बाल्यावस्था को दिए गए हैं। इसकी कुछ प्रमुख विशेषताएं होती हैं। क्या विशेषताएं होती हैं देखिएगा। चलिए, इससे पहले हम आपको बता दें कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि ये जो नोट्स हैं हमारे वो आपको पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको कुछ फीस पे करनी होती है और फीस पे करने के बाद यदि आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से B.Ed के फर्स्ट सेमेस्टर छात्र हैं, कानपुर यूनिवर्सिटी के छात्र हैं और प्रयागराज के हैं, तीनों यूनिवर्सिटीज़ के विद्यार्थियों के लिए प्रॉपर सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रीपेयर नोट्स प्रिपेयर हैं। तो आप जो है, जो नंबर है हमारा 9628182649, इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। कंप्लीट नोट्स आप तक पहुंचाए जाते हैं, ठीक है, ओके। सबसे पहली इसकी विशेषता ये होती है बाल्यावस्था की शारीरिक और मानसिक विकास में स्थिरता आ जाती है। जो पहले विकास बहुत तीव्र गति से हो रहा था, अब उसमें कुछ स्थिरता आ गई है, स्टेबिलिटी आ गई है। बाल्यावस्था में शारीरिक और मानसिक विकास में स्थिरता आ जाती है। ये स्थिरता बालक के शारीरिक और मानसिक शक्तियों को मजबूती प्रदान करती है। अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पे जो पहले डेवलपमेंट हुआ अब वो यहाँ पे मजबूती ले रहा है, मजबूत हो रहा है। बालक की चंचलता यहाँ पे खत्म होने लगती है और वो थोड़ा थोड़ा बहुत वयस्कों के समान व्यवहार करना चाहता है। रॉस ने बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा है कहा है क्योंकि यहाँ बच्चा पूरी तरीके से परिपक्व मैच्योर नहीं हुआ होता है, तो उसको उन्होंने मिथ्या कह दिया। मिथ्या का मतलब क्या होता है? झूठ, यानी कि झूठी परिपक्वता, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपके सामने, मानसिक योग्यताओं में यहाँ पे बच्चे की वृद्धि दिखाई देती है। इस समय क्या होता है, इस समय बालक की मानसिक योग्यताओं में वृद्धि होती जाती है। ग्रोथ इन मेंटल एबिलिटीज, संवेदना, प्रत्यक्षीकरण, स्मरण शक्ति, याद रखने की क्षमता का याद रखने की क्षमता का विकास द्रुत गति, बहुत तेजी से होता है।
यह स्थायी स्मृति में वृद्धि होती है, वो चीज़ों को रख करके भूलता नहीं है, उसे याद रहता है कि वो चीज़ हमने कहाँ रखी है। वस्तुओं के प्रति रुचि और ध्यान बढ़ने लगता है, अपने इंटरेस्ट की चीज़ें अपने पास रखता है, उसका ध्यान बढ़ने लगता है। वो अपने विचारों को क्रियान्वित करने में सक्षम होना शुरू कर देता है। जो विचार उसके दिमाग में आता है वो उस पर काम करना शुरू करता है, उसको उस पर काम करना चाहता है, जिस प्रकार का विचार उसके अंदर आता है। ठीक है, तो ये होता है मानसिक योग्यताओं में उसके वृद्धि हो जाती है। तीन नंबर पॉइंट है हमारा जिज्ञासा की प्रबलता, इंटेंसिटी इन क्यूरियोसिटी। देखिए यहाँ पे क्या है कि इस अवस्था तक आते आते बालक जो है प्रबल रूप से जिज्ञासु बन जाता है। वो हर एक नई वस्तु, व्यक्ति, घटना या कोई कहीं कुछ देख करके आया है उसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछने लगता है। बालक जिन वस्तुओं के संपर्क में आता है उन सबके विषय में जानना चाहता है। इस समय वो ये नहीं पूछता कि ये क्या है, बल्कि वो ये पूछता है कि ऐसा क्यों है। जब शैशवावस्था में था, है ना, तीन से पाँच साल के बीच में पूछता था ये क्या है, ये बेटा चंदा मामा है, ये तारे हैं, ठीक है, ये बादल है। अब वो ये नहीं पूछता ये क्या है, अब वो ये पूछता है कि ये तारे क्यों हैं, ये चंदा मामा क्यों है, ठीक है, ये चंदा क्यों रात में, दिन में क्यों नहीं दिखता, रात में ही क्यों दिखता है, ठीक है। अब वो चीज़ों को उसके पीछे जो रीजंस हैं उसमें जाना चाहता है, ऐसा क्यों है, इसके पीछे रीज़न क्या है। बालक प्रत्येक वस्तु के बारे में कारण जानने का प्रयास, what is the reason behind this, यानी कि इसके पीछे क्या कारण है वो ये जानना चाहता है, ठीक है। अब उसके प्रश्नों का जो स्वरूप होता है वो तर्क पर आधारित होता है और उसकी जिज्ञासा को शांत करना यहाँ पे इतना आसान नहीं होता। छोटे बच्चों को हमने कह दिया ये तारे हैं, ये चंदा मामा है, ये आकाश है, है ना, ये बादल इधर पानी भरने जा रहे हैं, इधर से पानी लाएंगे तब यहाँ पानी गिरेगा। अब वो बातें यहाँ काम नहीं आती। इसी जिज्ञासा को शांत करने के लिए वो नए नए एक्सपीरियंसेस को प्राप्त करता जाता है। उसकी जो मेंटल पावर्स हैं वो भी डेवलप होती चली जाती हैं, है ना। छोटे थे हम तो क्या कहते थे, ये बादल इधर देखो उड़ते हुए जा रहे हैं, पानी भरने जा रहे हैं, ठीक है, ये पानी भर के लाएंगे फिर यहाँ पानी गिराएंगे। वो सब चीज़ें क्या थी, वो अब यहाँ काम नहीं आती। आत्मनिर्भरता की भावना होती बालक के अंदर, फीलिंग ऑफ सेल्फ डिपेंडेंस। इस समय शैशवावस्था की भांति बालक शारीरिक एवं दैनिक कार्यों के लिए पराश्रित नहीं रहता, अपने जो है छोटे-छोटे कामों के लिए वो माँ माँ बाप पर जो है डिपेंड नहीं रहता। वो अपने जो उसके व्यक्तिगत काम है, नहाना धोना, कपड़े पहनना, स्कूल जाने की तैयारी है, वो खुद कर लेता है। अपने स्कूल रूटीन के अकॉर्डिंग बैग में बैग, बैग में पुस्तकें रख लेता है, किस दिन कौन सी ड्रेस पहन के जानी है, ठीक है।
ये सब काम अब वो स्वयं कर लेता है, उसके अंदर वो अब आत्मनिर्भर बन गया है बच्चा, ठीक है। रचनात्मक कार्यों में उसको रुचि, इंटरेस्ट आता है, मजा आता है उसको इस प्रकार के काम करने में, ठीक है। अच्छा, आपसे कहना चाहेंगे कि जो हमारे नोट्स रहेंगे वो लेने के बाद आपको बाहर से किसी भी प्रकार की कोई कॉपी, किताब, क्वेश्चन बैंक, मॉडल पेपर कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं रह जाती है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। यदि आपने नोट्स लिए हैं तो सिर्फ नोट्स को अच्छे से पढ़िए, बहुत कम शब्दों में, आसान शब्दों में आपके लिए नोट्स तैयार किए गए हैं, इतने से आपका काम हो जाएगा, बहुत अच्छे मार्क्स आप गेन करेंगे। पांचवी जो इसकी विशेषता है बाल्यावस्था की, रचनात्मक कार्यों में इंटरेस्ट इन कंस्ट्रक्टिव वर्क। क्या होता है, बालक को रचनात्मक कार्यों में विशेष आनंद मिलता है, जैसे बगीचे में काम करना, लकड़ी, कागज या अन्य किसी वस्तु से कुछ बनाना। जब छोट जब हम लोग छोटे थे तो कागज से जैसे सांप का फन बना लेते थे, नाव बना लेते थे और कुछ खिलौने बना लेते थे, बढ़िया बढ़िया चीज़ें बना लेते थे। बालिका भी घर में कोई ना कोई काम करना चाहती है, जैसे सिलाई, बुनाई, कढ़ाई, यदि वो घर में किसी को करते देखती है तो उसमें इंटरेस्ट लेती है। यहाँ पे बाल्यावस्था में बालक अगर जो है उनको इस तरीके का काम करने में, पेड़ पौधे लगाने में खूब मज़ा आता है, मिट्टी में काम करने में, है ना। और यदि कुछ लकड़ी के कुछ ऐसे गुटके वगैरह मिल जाते हैं, अलग अलग प्रकार के शेप हैं, तो उनको शेप के अकॉर्डिंग देखिए बच्चे लगा रहे हैं, ये कागज़ से कुछ नया करने का प्रयास कर रहा है, तो ये सभी यहाँ पे विशेषताएं होती हैं। यहाँ पे क्या होता है, बालक के अंदर संग्रह प्रवृत्ति का विकास आ जाता है, यानी कि बालक जो है चीज़ों को स्टोर जो है रखना, स्टोर करके रखना चाहता है। डेवलपमेंट ऑफ एक्विजिशन इंस्टिंक्ट, रचनात्मक प्रकृति के साथ साथ संग्रह करने की प्रवृत्ति बालक के अंदर कलेक्ट करने की प्रवृत्ति भी जागृत हो जाती है, वो चीज़ों को इकट्ठा रखना चाहता है। बालक विशेष रूप से पुराने स्टैंप वगैरह हैं, गोलियां हैं, खिलौने हैं, मशीनों के पुर्जे हैं और पत्थर के टुकड़े, और बालिकाएं विशेष रूप से खिलौने, गुड्डे गुड़िया, कपड़े के टुकड़े, इन सब चीज़ों को कलेक्ट करके रखना चाहती हैं। जब हम लोग छोटे थे, छोटे बच्चों के पास देखो उनके पास कंचे होते हैं, वो कंचे खूब भर के रखते हैं, है ना, डिब्बे डिब्बों में। उनकी संपत्ति वही है, जिसके पास ज़्यादा कंचे उसकी बड़ी वैल्यू हुआ करती थी। जब हम लोग छोटे छोटे थे ना, तो जिसके पास <coughs> ज़्यादा कंचे वो वहाँ पे वो सबसे बड़ा रिस्पेक्टेड आदमी है, वो उसको अपनी संपत्ति समझते हैं। इस तरीके के ये कंचे देखिए, है ना, ये बहुत मतलब हम लोगों के लिए पहले बड़ा कीमती हुआ करते थे, पत्थर के टुकड़े जिनसे बच्चे खेलते हैं। और जो गर्ल्स होती हैं यहाँ पे बाल्यावस्था में खूब गुड्डे गुड़िया होंगे उनके पास, उनको तरह तरह की साड़ी पहनाएंगे, कपड़े पहनाएंगे, और ये सब चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। आगे बढ़ेंगे तो ये तरीके होता है बाल्यावस्था में, ये उनकी विशेषताएं होती हैं। तो यहाँ से आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आपकी B.Ed का तो है ही टॉपिक, टेट सीटेट हर जगह। नेक्स्ट हमारा बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप, यानी बाल्यावस्था में बालक को किस तरीके की शिक्षा देनी चाहिए।
बाल्यकाल बालक के जीवन की आधारशिला है। अच्छा, ये लाइन जो है वो आपका कल आपने शैशवावस्था में पढ़ी थी कि शैशवावस्था को भी जीवन की आधारशिला कहा गया है। अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग स्टेज को आधारशिला माना है। अतः ये आवश्यक है कि बालक के विकास के सभी पक्षों की विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा का स्वरूप निर्धारित किया जाए। यानी बालक के विकास के सभी पक्ष, बालक को इस तरीके की शिक्षा दी जाए कि उसका शारीरिक विकास हो सके, उसका मानसिक विकास भी हो सके, आध्यात्मिक विकास हो सके, संवेगात्मक विकास हो सके, हर तरीके की चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही उसको शिक्षा दी जाए। शिक्षा और विकास का घनिष्ठ संबंध रहा है। शिक्षा और विकास, जिस तरीके की शिक्षा होगी उसी तरीके का बालक के अंदर डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। बालक, यदि बालक का डेवलपमेंट अच्छा है तो वो शिक्षा भी अच्छी ग्रहण कर पाएगा। बालक की शिक्षा का उत्तरदायित्व पेरेंट्स, टीचर्स और सोसाइटी पर होता है। अतः उसकी शिक्षा के स्वरूप को निर्धारित करते समय ये कुछ बातें हैं जिन पर हमें ध्यान देना जरूरी है। एक तो बालक को जब शिक्षा दी जाए उसके शारीरिक विकास पर विशेष ध्यान होना चाहिए। शारीरिक विकास का मतलब ये है, कहा गया है, क्या कहा गया है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का विकास होता है, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का विकास होता है। इसीलिए मानसिक विकास के लिए बालक के शारीरिक विकास पर भी ध्यान देना चाहिए। ठीक है, इस दृष्टि से क्या बालक के शारीरिक विकास पर उचित ध्यान देना आवश्यक हो जाता है। उन्हें स्वस्थ रखने के लिए पौष्टिक भोजन खिलाइए, है ना, खेल कूद का अवसर देना चाहिए और विद्यालय में जो शारीरिक क्रियाएं होती हैं, खेल कूद है, व्यायाम है, इन सब चीज़ों को इम्पोर्टेंस देना चाहिए, है ना। बालक को ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं क्योंकि जब बालक शारीरिक रूप से स्वस्थ होगा तभी वो शिक्षा ग्रहण कर पाएगा। जब शरीर स्वस्थ होगा, मस्तिष्क भी स्वस्थ होगा, वो चीज़ों को समझ पाएगा। खेल और क्रिया के माध्यम से शिक्षा दीजिए। बाल्यावस्था में बालकों की सहज प्रवृत्तियां खेल और क्रियाशीलता है। बच्चा खेल खेल में सीखना चाहता है, खेल के और खेलने में उसका इंटरेस्ट भी ज़्यादा होता है, एक्टिविटी करने में उसको मज़ा आता है, तो उसके माध्यम से वो चीज़ों को सीख पाएगा। खेल और क्रिया के द्वारा बालक सरलता, सहजता, उत्साह, प्रसन्नता से नवीन बातों को सीख लेता है। बड़ी सरल भाषा में, सहज तरीके से, खुश होकर के, उत्साह तरीके से, प्रसन्नता से चीज़ों को सीख लेता है। खेल के द्वारा किया जाने वाला कार्य बालक के शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास में भी सहायता करता है। खेल में अलग-अलग प्रकार के जो बच्चे होते हैं, जो साथी उसके होते हैं, उनमें कैसे एक दूसरे का सहयोग करना है, भाईचारे की भावना के साथ रहना है, ये सब चीज़ें वो मानस सामाजिक चीज़ें यहाँ से सीखता है। अतः बालकों की शिक्षा स्वरूप ऐसा होना चाहिए कि वे स्वाभाविक क्रियाशीलता और खेल के द्वारा नवीन ज्ञान का अर्जन कर सकें। यहाँ पर बच्चे का भाषा विकास पर भी बल होना चाहिए।
भाषा विकास, बालक के भाषा ज्ञान पर आरंभ से ही ध्यान देना चाहिए। छोटे बच्चे हैं, उस पर शुरुआत से ही उसकी लैंग्वेज डेवलपमेंट पर फोकस करना चाहिए। इसके लिए उसे उपयुक्त विषय पर वार्तालाप करना, जो भी सब्जेक्ट सही है, जो टॉपिक अच्छा है, उस पर आप उनसे बच्चों बच्चों से कन्वर्सेशन कर सकते हैं, कहानियाँ उनको आप सुना सकते हैं, उनसे भी कोई छोटी मोटी कहानी आप सुन सकते हैं और बाल पत्रिकाएं पढ़ने के लिए देना चाहिए। विद्यालय में वाद विवाद, संभाषण, कहानी, प्रतियोगिता तथा कविता पाठ आदि में पार्टिसिपेट करने के लिए बच्चों को उत्साहित करना चाहिए। इससे बच्चे का लैंग्वेज डेवलपमेंट होगा। और रोचक पाठ्यक्रम, इंटरेस्टिंग कंटेंट्स जो होता है, देखिए बालकों के पाठ्यक्रम में ऐसे विषयों का समावेश करना चाहिए जो बालक की रुचि और आवश्यकताओं के अनुकूल हों। ऐसा करिकुलम, ऐसा सिलेबस होना चाहिए जो बालक की जो आवश्यकता है उसको फुलफिल करता हो, बालक के अनुकूल होना चाहिए, उसमें बालक को इंटरेस्ट आए और जीवन से संबंधित भी हो। पाठ्यक्रम नीरस और यंत्रवत ना हो, उबाऊ ना हो, बच्चा पढ़ते बोर होने लग जाए। बहुत से विषयों और पुस्तकों का बोझ उस पर न लादा जाए, अन्यथा उसमें कंठस्थीकरण की प्रवृत्ति विकसित होगी। यदि आप एक्स्ट्रा बुक्स, एक्स्ट्रा सिलेबस उसके ऊपर लाद देते हैं तो बच्चा अब यहाँ पे कहाँ तक समझेगा, वो रट्टा मारना शुरू कर देगा, तो दैट इज़ नॉट गुड, है ना। तो इसलिए इंटरेस्टेड सिलेबस होना चाहिए। शिक्षण विधि सही सही टीचिंग मेथड का यूज करें, क्योंकि एक टीचिंग मेथड आप हर सब्जेक्ट में अप्लाई नहीं कर सकते, अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग टीचिंग मेथड अपनाना होता है। तो बाल्यावस्था में शिक्षण विधि जो टीचिंग मेथड है वो भी इंटरेस्टेड होना चाहिए, क्रिया और खेल के सिद्धांत पर आधारित होना चाहिए। हम बच्चों को एक्टिविटी करके सिखाएं, प्ले वे मेथड के माध्यम से सिखाना चाहिए। बालक की रुचि के अकॉर्डिंग, इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग टीचिंग मेथड भी, उसमें भी हम आवश्यकता के अनुसार परिवर्तन करके बच्चों को पढ़ाना चाहिए। सामाजिक गुणों का विकास करना चाहिए बालक के अंदर। बाल्यावस्था में परिवार के बाद विशेष रूप से बालक का समाजीकरण कहाँ होता है? विद्यालय में। विद्यालय को क्या कहा गया है? लघु समाज का रूप। विद्यालय जो है वह समाज का छोटा रूप है, ठीक है, क्योंकि वहीं से बच्चा लोगों के साथ किस तरीके के लोगों के साथ कैसे बिहेव करना है, एक दूसरे को कैसे सहयोग करना है, भाईचारे की भावना के साथ रहना है, ये सब चीज़ें वहीं तो सीखता है। शिक्षा का कर्तव्य है कि वो कक्षा, विद्यालय और खेल के मैदान में ऐसा वातावरण उपस्थित करें, ऐसा वातावरण बनाएं जिससे बालक का स्वस्थ सामाजिक विकास हो सके। विद्यालय में ऐसी क्रियाओं का आयोजन होना चाहिए जिनमें भाग लेकर बालक में डिसिप्लिन होना चाहिए, आत्मसंयम, उत्तरदायित्व को समझ पाए वो, आज्ञाकारिता, विनय, सहयोग, सहानुभूति, प्रतिस्पर्धा, ये जितने भी सामाजिक गुण हैं इनका विकास बालक का होना चाहिए। नैतिक शिक्षा, देखिए समाज के नैतिक मूल्यों, मान्यताओं और नियमों का ज्ञान देने के लिए नियमित रूप से नैतिक शिक्षा की व्यवस्था भी होनी चाहिए। नैतिक शिक्षा कुछ सरल धार्मिक और नैतिक कहानियों पर ही दी जानी चाहिए। तो इस तरीके से हम 6 से 12 साल तक का जो बच्चा है उसको शिक्षा दे सकते हैं, उसके फिजिकल डेवलपमेंट पर ध्यान दे करके, और उनकी जो शिक्षा हो वो खेल और क्रिया पर आधारित होनी चाहिए, उसके लैंग्वेज डेवलपमेंट पर फोकस करना चाहिए और पाठ्यक्रम इंटरेस्टेड होना चाहिए, सही टीचिंग मेथड का यूज़ करें, बच्चे के अंदर जो सामाजिक गुण है उनका डेवलपमेंट होना चाहिए और मोरल एजुकेशन भी बालक को देनी चाहिए। अब हम यहाँ से समझते हैं कि CHILDHOOD के ड्यूरिंग जो उनका फिजिकल डेवलपमेंट होता है वो किस तरीके से होता है। देखिए, बाल्यावस्था में प्रथम तीन वर्ष, छः वर्ष से लेकर के नौ वर्ष तक। अच्छा, आपको बताते चले कि जो हमारा दूसरा चैनल है S P SIR क्लासेज के नाम से, दूसरा चैनल हमारा है S P SIR क्लासेज के नाम से। यदि आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ से आपको TET, CTET and G की क्लासेस मिलती रहेंगी। बाल्यावस्था में प्रथम तीन वर्ष, छः वर्ष से लेकर के नौ वर्ष तक शारीरिक विकास तेजी से होता है और बाद के तीन वर्ष, नौ वर्ष से बारह वर्ष तक यही विकास फिर मजबूती प्रदान करता है। यानी छः से नौ वर्ष तक जो डेवलपमेंट होता है उसमें तीव्रता होती है, वो तेज गति से होता है। बाद में नौ से बारह इसी में फिर मजबूती आना शुरू हो जाती है, इसे परिपाक काल, कंसोलिडेशन पीरियड कहा जाता है। ठीक है, बाल्यावस्था में शारीरिक विकास जो है उसमें सबसे पहले भार की अगर बात की जाए, इस स्टेज में बारह वर्ष के अंत तक, जब बच्चा बारह वर्ष के लास्ट तक पहुंचता है तो अस्सी और पचास, अस्सी और पंचानवे पाउंड के बीच उसका वेट होता है। अक्सर बालिका का भार बालकों से अधिक होता है क्योंकि उनकी किशोरावस्था जो है वो जल्दी आरंभ हो जाती है। आकार साइज की अगर बात की जाए, इस अवस्था में लंबाई में वृद्धि धीमी और एक समान गति से होती है। जो लंबाई है उसमें जो वृद्धि है वो धीमी होती है, एक समान गति से होती है। अध्ययनों से ज्ञात होता है कि लगभग दो से तीन इंच लंबाई हर साल बढ़ती है। बालक की अपेक्षा बालिका की लंबाई लगभग एक इंच अधिक होती है। इसके अतिरिक्त लंबाई पर आनुवंशिकता का भी प्रभाव देखने को मिलता है। हड्डियों की अगर बात की जाए, इस अवस्था में शुरुआत के जो चार से पाँच वर्ष होते हैं उनमें हड्डियों की वृद्धि होती है और दस से बारह वर्ष की आयु में हड्डियों का दृढ़ीकरण, अस्थिकरण यानी कि ऑसिफिकेशन होता है। लगभग छः वर्ष की आयु से हड्डियों में कड़ापन आने लगता है और बालिका का अस्थिकरण जो है वो एक वर्ष पहले ही शुरू हो जाता है। अस्थिकरण के परिणाम स्वरूप बालक मांसपेशियों पर पूरा नियंत्रण भी करने लगता है। और मसल्स की अगर बात करें, बालक की मांसपेशियों का भार आठ वर्ष की आयु तक पहुंचते पहुंचते उसके कुल भार का 27 परसेंट हो जाता है। बालिकाओं की मांसपेशियां बालक की अपेक्षा अधिक डेवलप हो जाती हैं। दांत की अगर बात की जाए तो वही छः वर्ष की आयु में दूध के दांत गिरने लगते हैं। मतलब जो है कि छः वर्ष में जब बच्चा पहुंचता है तो उसके जो दूध के दांत होते हैं वो गिर जाते हैं और बारह या तेरह वर्ष तक उसके सब स्थायी दांत निकल आते हैं। दांतों की संख्या लगभग सत्ताईस से अट्ठाईस होती है। दांतों के निकल आने से उसका जो फेस का जो शेप है उसमें भी चेंजेस दिखाई देते हैं। शैशव काल का भोलापन यहाँ पे समाप्त होता नजर आता है। सामान्य स्वास्थ्य की अगर बात की जाए तो इस अवस्था में बालक खेलकूद और अन्य क्रियाओं में अधिक लगा रहता है, इसलिए सामान्य रूप से उसका स्वास्थ्य ठीक रहता है। शारीरिक गति पर नियंत्रण, control over physical development movement. इस अवस्था में बालक बहुत एक्टिव होता है, उसके लगभग सभी अंगों का विकास हो चुका होता है। फलस्वरूप वह शारीरिक अवयवों, शारीरिक शक्तियों एवं गति पर नियंत्रण करना जान जाता है। वो अपनी इच्छा के अनुसार सभी काम स्वयं करने लगता है। तो ये जो डेवलपमेंट है वो बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट होता है, उसका शरीर इस तरीके से डेवलप हो जाता है। अब हम बात करेंगे CHILDHOOD में बच्चे का जो मेंटल डेवलपमेंट है वो किस तरीके से होता है। देखिए एक एक वर्ष को समझते हुए चलेंगे, फिर हम फिर हमारी क्लास ये एंड हो जाएगी। देखिए बाल्यावस्था में शारीरिक विकास की जो शारीरिक विकास की भांति मानसिक क्रियाओं और शक्तियों का भी विकास होता है। मानसिक मेंटल डेवलपमेंट होता क्या है? मेंटल डेवलपमेंट का मतलब है बालक के अंदर सोचने समझने की क्षमता आ जाती है, याद रखने की क्षमता आ जाती है, तर्क वितर्क करता है, आचार विचार है ना, समझने की क्षमता, स्मरण करने की क्षमता, विचार करने की क्षमता, समस्या समाधान, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेता है, अपने दिमाग को कंसंट्रेट भी कर सकता है, है ना, परसेप्शन और कॉन्सेप्ट्स, इंटरेस्ट, जिज्ञासा, डिसीजन, है ना, चिंतन, ये सब चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। जन्म के बाद वर्षायु जो यानी कि जो क्रोनो क्रोनोलॉजिकल एज है उसके साथ मानसिक आयु भी बढ़ती है। तो जैसे जैसे आपकी वार्षिक आयु बढ़ेगी मानसिक आयु भी बढ़ेगी। क्रो एंड क्रो के अकॉर्डिंग जब बालक लगभग छः वर्ष का हो जाता है तब उसकी मानसिक योग्यताओं का लगभग पूरा विकास हो चुका होता है। छठे वर्ष में जब बालक पहुंचता है, बालक सरल प्रश्नों में उत्तर दे सकता है बिना रुके। पंद्रह तक गिनती, पंद्रह हो सकता है यहाँ तक बच्चे को बीस पचास तक भी गिनती आती हो। समाचार पत्र पत्रिकाओं में बने चित्रों के नाम भी वो बता सकता है कि किसका चित्र बना हुआ है। सातवें वर्ष में जब बालक पहुंचता है तो छोटी मोटी घटनाओं का वर्णन वो कर सकता है। अगर उसने कोई ऐसी घटना देखी है तो वो उसके बारे में बता सकता है। विभिन्न पहलुओं में समानता तथा अंतर बता सकता है कि इसमें क्या समानताएं हैं, क्या डिफरेंस है, और संयुक्त तथा जटिल वाक्यों का प्रयोग कर सकता है। पाँच छः अंकों की संख्या को वो दोहरा भी सकता है, लाखों हज़ारों में संख्या लगभग बता सकता है। आठवें वर्ष में जब बच्चा पहुंचता है तो सत्रह अठारह शब्दों के वाक्य को दोहरा लेता है। छोटी कहानियों, कविताओं को याद करके सुनाना, कहानी से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देने की योग्यता उसके अंदर आ जाती है। यदि उसने कोई कहानी पढ़ी है, उससे रिलेटेड रिलेटेड अगर आप क्वेश्चंस पूछते हैं तो वो आंसर दे देगा। नौ साल के बच्चे का समय, दिन, तारीख, वर्ष ये सब बताने लगता है, रुपए पैसे गिन लेता है। और दसवें साल का जो बच्चा होता है तीन चार मिनट में साठ से सत्तर शब्द कह सकता है। दैनिक जीवन की नियमित दिनचर्या का ज्ञान उसे भली भांति हो जाता है, अपने व्यक्तिगत काम स्वयं करता है। ग्यारह साल का बच्चा है, इस आयु में आने तक बालक में तर्क, जिज्ञासा, निरीक्षण शक्ति का विकास हो जाता है। वह प्रत्यक्ष ज्ञान और निरीक्षण के द्वारा वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करता है। भिन्न भिन्न वस्तुओं में तुलना करना और कठिन शब्दों की व्याख्या करना भी बालक यहाँ पे सीख जाता है। बारह साल का बच्चा है, यहाँ पे इस आयु में वो विभिन्न परिस्थितियों की मानसिक वास्तविकता को जानने का प्रयास करता है, क्योंकि उसमें तर्क और समस्या समाधान करने की शक्ति का विकास हो जाता है। विवेक में बुद्धि होने की वजह से दूसरे बालकों को वो सलाह भी दे सकता है। अगर कोई किसी प्रॉब्लम में, छोटी मोटी प्रॉब्लम में फंसा है तो वो उसको प्रॉब्लम सॉल्यूशन दे देगा कि इस तरीके से तुम इसको सॉल्व कर सकते हो। विभिन्न आयु में बालकों के उपयुक्त गुण दिखाई देते हैं जो कि मानसिक विकास से संबंधित होते हैं। तो यहाँ पे हमने समझा कि जो बाल्यावस्था होती है इसमें किस तरीके से बच्चे का मेंटल डेवलपमेंट होता चला जाता है। तो हमने शैशवावस्था, बाल्यावस्था को समझ लिया। अब जो अगला हमारा टॉपिक है, नेक्स्ट क्लास में हमारा किशोरावस्था रहेगा, एडोलसेंस। एडोलसेंस को समझेंगे, एडोलसेंस के सिद्धांत को समझेंगे, ठीक है। फिर इसकी मुख्य विशेषताएं क्या-क्या होती हैं, किस तरीके से बालक में डेवलपमेंट होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग समझते हुए चलेंगे। और फिर आपके जैसे जीन पियाजे हैं, कोलबर्ग हैं, वाइगोत्स्की हैं, ये सब आने लग जाएंगे, तो उनको डिस्कस करेंगे। और हाँ, क्लास कैसी रही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नोट्स के लिए जो नंबर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।